Hello everyone, welcome to my YouTube channel Tech Guru Please click on the like, share and subscribe button दोस्वो स्टार्ट करते हैं आज का टोपिक आज का टोपिक है Basics of Shell दोस्वो लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था Dealboot RHEL 8 with Windows 10 यानि की Dealboot करना अपने सिस्टम को Windows 10 के साथ दोस्वो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा सबसे वहले हम शेल की बात करते हैं तो शेल हमारे एक ऐसा प्रोग्राम है जो हमें कमाड लाइन इंटरफेस प्रोवाइड करता है केई सारे एक्जाम्पल्स हैं शेल के अगर आप चेक करना चाहते हैं अपने करन शेल को तो आप टाइप कर सकते हैं कमाड एको स्पेस डॉलर साइं कैप्स में आपको शेल लिखना है तो यहां भी मुझे बता रहा है कि मेरी सिस्टम के अंदर बैश शेल है बैश का मतलब होता है बाउन अगें शेल यह एक तरह का इंटरफेटर है जो कमाड की प्रोसेसिंग करता है यह कमांड लेता है टेक्स फॉर्मेट में और कॉल करता है उप्रेइडिंग सिस्टम को के वह में रिजल्ट दे उन कमांड का बैश जो है वारा एक इंप्रूवड वर्जिन है एसेच का बाउन शेल का दोसो उसके बाद आता है कमांड प्रॉम जैसा कि हमारी विंडोस के लें कमंड के लि्रम के सरे लेकर कमाड्स के करिए के सिदिव है अगर आप को स्मांड करने होगा अगर चले से पहले यहां पर शल께 च alanने ते अगर आपके सिस्टम के उपर आगा जब आप शेल पर लॉगिन करोगे अगर वहां पर ऐसा लिखा आता है यहां भी आपको डॉलर का निशान नज़रा रहा है इसका मतलब होता है अगर आप चेक करना चाहते हैं कि आपके लाइक्स के अंदर खौन पर शेल अफ्लेबल है तो आप एक कमांड टाइप कर सकते हैं इसका मतलब है कि अगर आप कोई भी कमांड टाइप करते हैं फोर एक्जांपल आपने अपने हाइफन लगाया अगर आप यहां पर सिंगल टैप को क्लिक करेंगे तो आपको बेस्ट ओप्शन दिखाएगा कि अगला ओप्शन क्या हो सकता है आपका अगर आप डबल टैप करते हैं तो आपको सब भी पॉसिबल वैल्यूज दिखाएगा यारे कि अटो कम्लीट करेंगा सेकिंड फीचर है कमांड लाइन हिस्ट्री डैट मिल्स इस शेल के अंदर आपकी कमांड की हिस्ट्री सेव हो जाती है यानिकि आप लास्ट मांड को चैट कर सकते हो कि आपने कौन-कौन सी कमांड को एक्जेग्यूट किया हुआ है यही फीचर सिरफ आपका पैश के अंदर ही अब लेपल है जब अपनी सिस्टम जो पर आप हिस्ट्री कमांड को रन करोगे तो यह आपको प्रिवेस एक्जेग्यूट कमांड को दिखाएगा अगर आप अपनी करोगे हिस्ट्री स्पेस माइनस सी अगर आप कोई पर्टिकलर कमांड को रन करना चाहते तो आप टाइप कर सकते हैं साइन अफ एक्सलामेशन गर नमबर फॉर एक्जामपल जैसे कि मैं पर टाइप करता हूं लस एंटर लल एंटर अब मैं यह आपको यहां पर तीन करें एंटर करोगे तो आपकी लास्कमांड का क्रेडा अगर आप माले ज्टी करना चाहि करना जातो होँ तो आप यहां पर कमांट करेंगे history space hyphen d before delete 3 enter तो यहां फिर से command type करता हूँ history आपको fourth number वाली history दिखा रहा है यानि कि यह history command आपकी delete होगी है third one आप आपको यह विली history command दिखा रहा है 5 वाली तो यहां भी आपको दिखा रहा है जो आपकी five number पर history command है अब यह चोत्य number की होगी कि मैंने उसमें से command को delete कर दिया clear दोस्तों अगला है आपका absolute और relative path दोस्तों absolute का मतलब होता है जो अब आप पूरा path define करते हैं यानि कि जो आपका path है वह आपका slash से data होता है जैसे मैंने यहां पर command type करी slash के उपर बैठ कर जैसा कि मैंने यहां पर command को type किया ll तो यहां भी आपको current location की data दिखा रहा है जैने कि यह folders वहां पे अब label है दूसरा आपका relative path relative path का मतलब होता है आपकी current location जैसा कि मान लीजिए आप desktop के उपर दो folder बैने यहां पर create की है default space root का तो मेरी यहां पर location जो आप desktop की है तो मैं इस command को अगर ऐसे ही run कर देता हूँ mkdir space folder ने तो मेरा वो desktop के पूरी folder create हो जाएगा pwd command से आप चेक कर सकते हैं आपकी present working directory काउन सी है for example जैसे मैं यहां पर desktop के हूँ यहां मैं यहां पर command type करता हूँ तो यहां पर कुछ भी अवलेबल नहीं है तो मैं यहां पर type करता हूँ command mkdir space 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 enter ll किया यहां कि दोनों की दोनों folder मेरे current location पर create होगे तो दोस्तों यह एक example है relative path का अब मान लिजिए कि मैं यहां पर अपनी home directory में हूँ अब यहां पर बैठके मुझे downloads में एक folder को create करना है तो आप यहां से पूरा path देंगे यहां कि आपका slash से path स्टार्ट होगा तो आप यहां पर type करें command mkdir space forward slash root slash यहां पर दोस्तों उसके वाद आपकी system information अब चेक करना चाहते हैं कि आपका system 32 bit है कि 64 bit है आप यहां पर command type कर सकते हैं union space hyphen i मुझे यहां पर दिखा रहा है x86 underscore 64 दोस्तों अगर आपको output ऐसे नज़र आती है i386 i586 और यहां i686 इसका मतलब आपका प्रेडि सिस्टम 32 bit है और अगर आपको यहां पर नज़र आता है x86 underscore 64 इसका मतलब आपका जो system है वो 64 bit है अगर आप अपना architecture check करना चाहते है आपका 32 bit है यहां 64 bit है तो आप heavenly command भी type कर सकते हैं और यह आपको result वही देगा जो आपका union space hyphen i command दे रहा था समझ आया दोस्तों इस वीडियो में बस यहीं तक मिलते अपने नए वीडियो में एक नए topic के साथ थैंक यू झाल